नमस्कार दोस्तों, Aviral Times में आप सभी का स्वागत है। चीन जैसे दुश्मनों को काउंटर करने के लिए वॉशिंगटन में भारत और अमेरिका के बीच बड़ी रक्षा डील हुई है। वर्ष दो तक विकसित भारत के लक्ष्य को पूरा करने के लिए अमेरिकी कंपनियों ने नई दिल्ली से हाथ मिलाया है। इसमें अमेरिका की प्रमुख रक्षा उत्पादन कंपनियां भारत में मेक इन इंडिया के तहत हथियारों का उत्पादन करेगी। भारत और अमेरिका की ओर से संयुक्त रूप से बनाए गए थे हथियार अब आने वाले समय में पूरी दुनिया पर राज करेंगे, यानी पूरी दुनिया अब भारत में बने हथियार खरीदेगी। यह भारत के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि होगी, जो भारत और अमेरिका को रक्षा उत्पादन में वर्ल्ड का सुपर पावर बना देगी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इन लक्ष्यों के तहत अमेरिका के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी एनएसए जेक सुलिवन से मुलाकात कर भारत और अमेरिका के आपसी हितों के अहम रणनीति मामलों पर अपना दृष्टिकोण साझा किया। इसे एक दिन पहले ही भारत और अमेरिका ने अपनी वैश्विक रणनीति साझेदारी को और मजबूत करने के लिए दो प्रमुख समझौतों पर हस्ताक्षर किए थे। सिंह दोनों देशों के बीच व्यापक वैश्विक रणनीति साझेदारी को और मजबूत करने के लिए अमेरिका की यात्रा पर यहां पहुंचे हैं। सिंह ने शुक्रवार को अपनी बैठक के बाद सोशल मीडिया मंच एक्स पर लिखा, अमेरिका के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जेक सुलिवन से मिलकर और आपसी हित के अहम रणनीति मामलों पर दृष्टिकोण साझा करके खुशी हुई। यूएसआईएसपीएफ बोर्ड के सदस्यों और रक्षा उद्योग के नेताओं के साथ एक गोलमेज सम्मेलन में रक्षा मंत्री ने अमेरिका भारत रक्षा संबंधों, इसमें अभूतपूर्व वृद्धि तथा इस बात पर चर्चा की कि कैसे रक्षा क्षेत्र एवं अमेरिकी कंपनियों का निवेश भारत की विकास गाथा और दो के लक्ष्य को हासिल करने में अहम भूमिका निभाएंगे। इसमें कहा गया है कि सिंह ने रक्षा गतिविधियों के माध्यम से रणनीतिक साझेदारी और रक्षा सहयोग को आगे बढ़ाने पर जोर दिया। यूएसआईएसपीएफ के अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ मुकेश अघी ने कहा कि सिंह ने रक्षा संबंधों और रणनीति संबंधों के विकास पर बात की, जिसमें निजी क्षेत्र अब साइबर, ड्रोन, एआई, अंतरिक्ष और क्वांटम जैसी महत्वपूर्ण और उभरती प्रौद्योगिकी के नए क्षेत्रों में गहन रक्षा तालमेल स्थापित करने में अहम भूमिका निभाता है।